इसमें जानेंगे कि POLGUN को कैसे यूज़ करते हैं, POLGUN का सब्कूट होता है PUL PLUS ENTER और यहाँ पन मिलेगे POLGUN TOOL POLYGUN TOOL में कम से कम 3 NUMBER OF SIDE और ज्यादा से ज्यादा 24 NUMBER OF SIDE एंटर कर सकते हैं तो POLGUN को बनाने के लिए PUL ENTER करेंगे और इसमें number of side डालेंगे जिसे मानले कि हमको hexagon बनाना है तो 6 डाल दिए अब कहरा है specify center point इसके लिए एक च्छे center point specify करना होता है और center point specify करेंगे तो दो message आएगे एक आएगा inscribed in circle और दूसरा आएगा circumscribed about circle inscribed in circle में यह चीज़ होता है कि अगर हम इसमें जो भी radius put करते हैं जो radius मांग रहा है जिसे हमने two type किया तो two type किया तो वो radius circle का होता है और उसी radius से अगर हम कोई circle draw करेंगे तो वो कुछ इस तरीके से होगा यानि कि circle की अंदर polygon बनेगा देखिए two enter किये तो यह इस तरीके का होता है लेकिन आपको यह नहीं draw करना है यह circle नहीं draw करना है यह circle हम बताए कि बताने के लिए है सिर्फ सम्झाने के लिए है यह बनाने के लिए नहीं है आप इसको next inscribed in circle हो गया दूसरा circumscribed about circle circumscribed about circle में फिर से वही काम करना है औल enter करना है नमबर अब साइट 6 डाल दी एक center point उसके पर से circumscribed about circle में आपको type करना होगा कि कितने radius के बनाना माल लिए हमने इसमें 2 डाल दिया तो 2 यह बन गया अब हम देखें अगर इसको खुब अच्छे से तो यह बन गया है अब अगर इसको check करें कि क्या हुआ है तो circumscribed about मतलब होता है कि यह जो बना होगा न सुर्कल के बाहर पलगन मना होगा दिखें कैसे to enter किये आप देख रहे हैं इसमें और अंतर समझ में आ रहा होगा तीसरा होता है age method जिसके लिए क्या करना होता है P O L enter करना होता है number of side click करेंगे लेकिन अब यहाँ पे center point अभी select नहीं करेंगे यहा से age आ नहीं तो right click करके age select कर लेंगे उसके पासे एक age का starting point डालेंगे और उसके बासे माले इसको भी हम 2 डाल दिये तो इसमें जो age length है उसकी हमने length दिया है नहीं किसी circle का radius दिये है को circle का radius नहीं है तो इसमें तीन तरीके के polygon बने use करने के जगा पर जैसा जहाँ पर use होगा वहाँ पर ऐसा use कर सकते हैं thank you for watching